नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कृष्णा ताराचंद है। हम बात कर रहे हैं RR ट्रेलर। इंतज़ार खत्म आ गया राजामौली की बाहुबली फिल्म RRR का ट्रेलर रोंगटे खड़े कर देगा एक्शन। भारतीय सिनेमा की सबसे कामयाब franchise film Baahubali the beginning और बाहुबली द कंक्लूजन टू के बाद I S S Rajamouli R R rage roar revolt लेकर आ रहे हैं। बाहुबली के फैंस राजामौली की इस फिल्म का भी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। बता दें कि आखिरकार इंतज़ार खत्म हुआ। ss rajamouli की बाहुबली फिल्म RR का ट्रेलर 9 दिसंबर को रिलीज़ किया कर दिया गया था। ट्रेलर में रामचरण और एन टी आर जूनियर का एक्शन देखने वालों के रोंगटे खड़े कर देगा। ब्रिटिश हुकूमत से जंग की इस कहानी में दोस्ती, दगा और देशभक्ति की भावनाओं का रोमांच देखने को मिलेगा। भारतीय सिनेमा की सबसे कामयाब franchise film Baahubali the beginning और बाहुबली द कंक्लूजन बनाने के बाद S S Rajamouli R R rage roar revolt लेकर आ रहे हैं। बाहुबली के फैंस राजामौली की इस फिल्म का भी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। फिल्म 7 जनवरी को रिलीज़ होने की शंका थी। दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आपका क्या राय है, आप कमेंट करिए। क्या इसके बारे में आप वीडियो देख चुके हैं, कमेंट करके सेक्शन बॉक्स पे आप हमें बताइए। और RRR pan India film है जो मूल रूप से तेलुगु भाषा में बनाई गई है, मगर तमिल, मलयालम, कन्नड़ के साथ हिंदी में भी रिलीज़ की जाएगी। सब सभी भाषाओं के ट्रेलर आज रिलीज़ कर दिए गए हैं। सिनेमा घरों और इंटरनेट पर भी रिलीज़ ट्रेलर रिलीज़ करने के साथ चार शहरों को इवेंट में रखा गया है। बता दें कि ट्रेलर की अवधि तीन मिनट है और ज़बरदस्त एक्शन में लिपटा हुआ फिल्म के सभी मुख्य किरदारों के ट्रेलर में जगह मिली है। Ram Charan, N T R junior, Ajay Devgn, Alia Bhatt, Shriya Saran, British कलाकार Olivia Morris, Irish actress Alison Doody और रे स्टीवेंसन मुख्य किरदारों में हैं। ओलिविया के साथ किरदार का नाम जेनिफर, वही स्कॉट ब्रिटिश हुकुम की खलनायक की भूमिका निभा रहे हैं। एलिसन उनकी पत्नी मिसिस स्कॉट के रोल में। बता दें कि आर आर पीरियड फिल्म में जिसकी कथा भूमि ब्रिटिश हुकूमत के दौर में स्थापित की गई है। फिल्म की कहानी के केंद्र में दो स्वतंत्रता सेनानी हैं, जिसकी भूमिका में रामचरण और एन टी आर जूनियर हैं। RR का फुल फॉर्म रुद्रम रणम रुद्रम का पूरा नाम है।
बता दें, जूनियर एनटीआर के किरदार का पूरा नाम कोमाराम भीम है। कोमाराम भीम स्वतंत्रता सेनानी थी, जिनके बारे में राजामौली ने बताया था कि जिन्होंने पारंपरिक तौर तरीकों से शिक्षा हासिल नहीं की थी, जवानी में ही अपना गांव छोड़कर चले गए थे, लेकिन जब वापस आए तो पढ़े लिखे व्यक्ति थे। उन्होंने आदिवासियों के लिए निज़ाम के शासन के खिलाफ जंग छेड़ी थी। उन्होंने गुरिल्ला शुद्ध शैली अपनाई थी और बाद में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ लड़ने का लड़ते हुए शहीद हुए थे। RRR का इसके बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन बॉक्स पर प्लीज़ कमेंट करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।